बिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल दक्षणी रेंज टीम ने करोडो रुपेओं की रंगदारी मांगने और न मिलने पर फाइरिंग करने के दो मामलों में नंदू बाबा गैंग के एक कुख्यात वांटिड गैंगस्टर 26 वर्षिय सोनु को नजफगर इलाके से गिरफतार किय जेल में बंद गैंगस्टर जियोती बाबा गैंग के डायरेक्शन पर आरोपी सोनु ने गाउ सुरहरा में 90 एकर में बनी गौशाला के चेर्मेन और विकासपुरी के एक बिल्डर से एक एक करोड की रंगदारी मांगी थी गाउशाला के चेर्मेन द्वारा रंगदारी देने से मना करने पर आरोपी सोनु गाउशाला के गेट पर गोलियां चला कर फरार हो गया था आरोपी के पास से पॉइंट 32 बोर की एक सेमि आटोमेटिक पिस्टल और छे जिन्दा कार्टूस बरामद हुए हैं Special Sale TCP जसमीत सिंग ने बताया कि Special Sale दक्षणी रेंज को जेल में बैट कर एक्स्टॉशन गैंग चला रहे गैंग्स्टरों को नियंतरित करने का काम सोपा गया है Special Sale दक्षणी रेंज ने ACP अत्तर सिंग की सुपविजन वद दबंग इंस्पेक्टर शिव कुमार के नेतरित्व में अच्छा काम करते हुए हाल के दिनों में एक्स्टॉशन गैंग के कई सदस्यों को दबोचा है जेल में बंद गैंग्स्टरों द्वारा पैदा किये गए दहशत के माहौल को नियंतरित करने के लिए Special Sale लगाता प्रयास कर रही है Special Sale DCP जस्मीत सिंग ने बताया कि जन्वरी 2022 में गैंग्स्टरों द्वारा गाउ सुरहरा में 91 में बनी गौशाला के चेर्मेन और विकासपुरी दिल्ली के बिल्डर से एक-एक करोड की रंगदारी मांगी गई थी गौशाला के चेर्मेन द्वारा रंगदारी देने से मना करने पर दहशत का माहौल बनाने के लिए जेल में बंद गैंग्स्टरों ने अपने गुर्गों से गौशाला के गेट पर गोलिया चलवाई थी इस संबंध में थाना जफर पूर कला दिल्ली में एक मामला दर्ज किया गया था लेकिन आरोपी स्थानिय पुलिस की पकड़ में नहीं आ रहे थे Special Sale TCP जसमीट सिंग ने Extortion Gang के फरार बदमाशो को दबोचने का काम Special Sale दक्षनी रेंज को सौपा तभी से Special Sale दक्षनी रेंज ACP अत्तर सिंग की सुपविजन में दबंग इंस्पेक्टर शिवकुमार की टीम आरोपियों पर नज़र रखे हुए थी दिनांग 10 फरवरी 2022 को Special Sale दक्षनी रेंज के दबंग इंस्पेक्टर शिवकुमार वर इंस्पेक्टर जितेंदर की टीम ने गौशाला के चेर्मेन और विकासपुरी दिल्ली के बिल्डर से एक एक करोड की रंगदारी मांगने और गोलिया चलाने के आरोप में एक स्टॉशन गैंग के एक गैंग्स्टर सुमित धंकर को आउटर दिल्ली से दबोच लिया था आरोपी सुमित धंकर के पास से पॉइंट 32 बोर की एक सेमी आटोमेटिक पिस्टल और पांच जिंदा कार्तूस बरामद हुए थे सुमित धंकर की गिरफतारी से वारदात में नंदू बाबा गैंग के एक कुख्यात वांटेट गैंग्स्टर सोनू का भी नाम आया था इंस्पेक्टर शिवकुमार ने वांटेट सोनू को दबोचने के लिए मुक्भिरों का जाल बिचा दिया इंस्पेक्टर शिवकुमार को नजफगड इलाके में वांटिट सोनू की एक्टिविटी के बारे में पता चला इंस्पेक्टर शिवकुमार ने स्पेशल सेल दक्षनी रेंज ACP अत्तर सिंग के साथ इन्फॉर्मेशन शेयर की Special Sale दक्षणी रेंज ACP अत्तर सिंग ने Information से Special Sale के वरिष्ट अधिकारियों को अवगत कराया Information मिलते ही Wanted को दबोचने के लिए Special Sale DCP जसमीत सिंग ने Special Sale दक्षणी रेंज ACP अत्तर सिंग की सुपविजन और Special Sale दक्षणी रेंज के दबंग Inspector शिपकुमार वर Inspector करमवीर सिंग के नित्रित्वर में ACI सुमित, अनिल, राजेश शर्मा, ACI रविंदर सरोहा, गुरुवेंदर, संजीव, सचिन कौशिक, Head Constable रोहिद दांगी, मोहित पनवार, रोहिद पनवार, नीरज, पंकच शर्मा, यशपाल, रविंदर, Constable जितेंद और कोपल की एक टीम का गठन किया, टीम को 13 फरवरी 2022 को दिल्ली के नजफगर दौराला रोडस्थित शमशान घाट के पास वांटेट सोनु के आने की सीक्रेट इंफोमेशन थी, टीम ने नजफगर दौराला रोडस्थित शमशान घाट के पास अपना जाल बिचा दिया, देर रात वांटेट सोनू आता दिखाई दिया टीम ने आरोपी को चारो और से घेर कर दबोच लिया वांटेट आरोपी की पहचान धर्मपुरा एक्स्टेंशन नजफगर दिल्ली निवासी 26 वर्षिय सोनू पुत्र ओम प्रकाश के रूप में हुई आरोपी के पास से पॉइंट 32 बोर की एक सेमि आटोमेटिक पिस्टल और छे जिन्दा कार्तूस बरामद हुए है गिरफतार सोनू ने बताया कि वो गैंग्स्टर कपिल सांगवान उर्फ नंदू और गैंग्स्टर ज्योती उर्फ बाबा का एक्टिव सदसे है पूच्टाच में गिरफतार सोनू ने आगे बताया कि उसका भाई अनिल उर्फ गैंग्स्टर नंदू बाबा गैंग का सहयोगी है और अपने भाई के कहने पर ही वो पिछले 5 साल से नंदू बाबा गैंग से जुड़ा हुआ है गैंग्स्टर कपिल सांगवान उर्फ नंदू, गैंग्स्टर जियोती उर्फ बाबा और निल उर्फ इस समय दिल्ली की तिहार जेल में बंद है जेल में बंद गैंग्स्टर ज्योती उर्फ के आदेश पर सोनु गैंग के अन्य सदस्यों को आर्थिक मदद, सिम कार्ड एवं मोबाइल हैंसेट की विवस्था करने के साथ गैंग के सदस्यों के बीच संदेश पहुचाने का कारे करता रहा है गिरफतार सोनु ने आगे बताया कि गैंग्स्टर ज्योती बाबा के डिरेक्शन्स पर उसने सुमित धंखड और गैंग के अन्य सदस्यों के साथ मिलकर दिल्ली के पैसे वाले लोगों से धनोगाही की योजना बनाई थी टारगेट को धमकाने के लिए जेल में बंद गैंग्स्टर ज्योती बाबा ने दो अंतराश्ट्रिय नंबरों की विवस्था कराई थी ताकि कॉल करने वाले की पहचान न हो सके सोनु ने आगे बताया कि जनवरी 2022 मह गाउं सुरहरा में 90 एकड में बनी गौशाला के चेर्मेन और विकासपूरी के एक बिल्डर को अंतराश्ट्रिय नंबरों से धमकी भरे संदेश भेजकर एक-एक करोड की रंगदारी मांगी थी गौशाला के चेर्मेन द्वारा रंगदारी देने से मना करने पर आरोपी सोनु गौशाला के गेट पर गोलियां चला कर फरार हो गया था गिरफतार सोनु के अनुसार जेल में बंद गैंगस्टर ज्योती उर्फ बाबा व गैंग के अन्य सदस्या एक दूसरे से मोबाइल के थरू संपर्क में थे स्पेशल सेल टी सीपी जस्मीट सिंग के बताया की आगे की जाच जारी है और गिरफतार आरोपियों के खिलाफ मकोका के तहत कारिवाही की जा रही है संसनी ओफ इंडिया नेटवर्क अपने आसपास होने वाले क्राइम से सजग रहने और क्राइम वीडियो देखने के लिए संसनी ओफ इंडिया यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर और अगर आपने हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंट सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को भी दबा दीजिए ताकि हर क्राइम से आप रहें जागरू कड़ी नेदर खरी खबर और सच दिखाने की हिम्मत सच दिखाते हैं हम तुर्ण संसमी ओफ इंडिया इंदी सब्सक्राइक न्यूजपेपर अर रविवार आपके द्वार वो आप तक पहुचाता है क्राइम से जुड़ी सभी खबरें सब्सक्राइम